Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे फ्रेंड्स आप अपना Janam Praman Patra या फ्रेंड्स आपका फ्रेंड्स जो भी Birth Certificate है, नया है या पुराना है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और यहाँ पर आपको इससे रिलेटेड जो भी जानकारी चेक करनी है उसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे कैसे आप अपना Janam Praman Patra Download कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, हम जिस पोर्टल के बारे में बात करने वाले हैं ये है फ्रेंड्स राजस्थान सरकार का पहचान पोर्टल। पहचान पोर्टल जो है इसके माध्यम से फ्रेंड्स आप यहाँ पर आप फ्रेंड्स आपका जो आवेदन पत्र है वो भी आप यहाँ पर भर सकते हैं। अगर आप बच्चे का नाम जोड़ना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स जो प्रमाण पत्र कंप्यूटरीकरण है वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शंस तक आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। इस पोर्टल से अगर आपको आवेदन करना नहीं आता है तो फ्रेंड्स आप कमेंट कर सकते हैं, मैं जल्दी ही आपको यहाँ से अप्लाई करने का प्रोसेस जो है वो भी आपको जल्दी ही प्रोवाइड कर दूंगा। अब यहाँ पर बात करेंगे कैसे आप अपना जो है Janam Praman Patra Download कर सकते हैं। इसके लिए देखिए पंजीकरण खोजे का एक ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने यहाँ पर ओपन होगा, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको पंजीकरण खोजे पर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपने जिले का जो नाम है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। वो फ्रेंड्स नगरीय या ग्रामीण में है आप रहते हैं, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपकी पंचायत समिति या शहरी निकाय आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आपका जन्म, मृत्यु या मृत जन्म या विवाह किसके लिए आपने इस पोर्टल का यूज़ कर रहे हैं वो जानकारी आपको प्रोवाइड करनी है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आप इस कैप्चा कोड को डालकर खोजे कर सकते हैं, पर आपके सामने बहुत सारे जो है ऑप्शंस आएंगे। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है कि आप इस कैलेंडर का यूज़ करें और यहाँ पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है बच्चे का या फिर जिसका भी आप यहाँ पर डाउनलोड करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर और जानकारी देना चाहें तो दीजिए, नहीं तो सिंपली इस कैप्चा कोड को एंटर करके यहाँ से खोजे पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे, सर्च करने के बाद आपके सामने देखिए पंजीकरण संख्या, जो फ्रेंड्स यहाँ पर दिनांक जो आपने सेलेक्ट की होगी, यहाँ पर नाम आ जाएगा, पिता का नाम आ जाएगा, इसके बाद रजिस्ट्रार आपका यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर आपको स्थिति शो करेगा। साथ में फ्रेंड्स डिजिटल हस्ताक्षर उपलब्ध है या नहीं है वो जानकारी आपको प्रोवाइड होगी। इसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे आपको पेज नंबर्स मिलेंगे, तो आप यहाँ पर जो है नेक्स्ट पेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर आपका जो डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पर सर्च करनी है। अब आप जब अपना यहाँ पर जो है जानकारी को सर्च कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए एक सेक्शन है डाउनलोड का, आपको सिंपली उस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो आप इनमें से जिस भी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर आपका फ्रेंड्स सर्टिफिकेट रहा है आप उसको यहाँ से डाउनलोड वाले सेक्शन पर क्लिक करके आप डाउनलोड जो है यहाँ से डाटा को कर लेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स जब आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने डाउनलोड सर्टिफिकेट का जो ये सेक्शन है, यहाँ पर जो पंजीकरण संख्या या वर्ष है वो ऑटोमेटिक आपकी यहाँ पर फिलअप होगी। आपको यहाँ पर जो एक कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड फिल करना है और उसके बाद खोजे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, जब आप खोजे वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं उसके बाद फ्रेंड्स डिटेल्स आपको यहाँ पर शो करेगी और यहाँ पर कहेगा रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी प्राप्त करें, तो आप जो ओटीपी ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है और ओटीपी एंटर करने के बाद आपको फ्रेंड्स ये डाउनलोड सर्टिफिकेट का जो ऑप्शन है यहाँ से फ्रेंड्स आपको सर्टिफिकेट आपका जो डाउनलोड है वो आपको कर लेना है। तो यहाँ पर ये करने के बाद इसके बाद फ्रेंड्स आप अपना जो आपका फ्रेंड्स जन्म प्रमाण पत्र है या Birth Certificate है वो आप अपना यहाँ पर डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो वेबसाइट है ये आपके पहचान की, जो कि राजस्थान सरकार की वेबसाइट है, आप यहाँ से फ्रेंड्स डाउनलोड भी कर सकते हैं सर्टिफिकेट के थ्रू। आपको अगर मान लीजिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता है तो आप पंजीकरण खोजे पर क्लिक कर सकते हैं, या फ्रेंड्स अगर आप नया यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं तो नया आवेदन भी आप कर सकते हैं। अगर आपके आवेदन में नाम नहीं है बच्चे का तो आप उसको भी जोड़ सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शंस आपको यहाँ पर ऑनलाइन ही अवेलेबल हो जाते हैं, आप खुद भी कर सकते हैं या ई मित्र के माध्यम से भी करवा सकते हैं। तो मैंने आपको जो प्रोसेस है वो आपको बता दी है कैसे आप पहचान वेबसाइट की मदद से आप अपना Janam Praman Patra Download कर सकते हैं। अगर आपको फ्रेंड्स हमारा ये अपडेट पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.